हे गाइस, आज मैं आपको एक बहुत ही अजीब मंदिर दिखाने जा रहा हूँ। नहीं, यह Angkor Wat नहीं है। बहुत से लोग सोचते हैं कि यह Angkor Wat मंदिर का हिस्सा है, लेकिन यह कंबोडिया में एक अलग मंदिर है, जिसे बेयोन मंदिर के नाम से जाना जाता है। एक बहुत बड़ा मंदिर जिसमें कई दिलचस्प विशेषताएं हैं। मुझे यकीन है कि आपने कम से कम एक बार इन रहस्यमय पत्थर के चेहरों की तस्वीरें देखी होंगी, लेकिन यह चौंकाने वाला है। इस मंदिर के बारे में कभी भी कोई Documentary नहीं बनाई गई है। यह बहुत अजीब है, क्योंकि इस तरह के एक शानदार प्राचीन मंदिर में इसके बारे में बहुत सारे वीडियोस और टीवी कार्यक्रम होने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मुझे YouTube पर कोई भी Documentary नहीं मिली है और मुझे एक चौंकाने वाला कारण पता चला कि क्यों इस मंदिर के बारे में किसी भी टीवी चैनल पर कोई भी Documentary प्रसारित नहीं की जा सकती है। तो बेयोन मंदिर के बारे में पहली और एकमात्र Documentary में आपका स्वागत है। इतिहासकारों के अनुसार बेयोन मंदिर को बौद्ध मंदिर के रूप में बनाया गया था। ये रहस्यमयी चेहरे बुद्ध का प्रतिनिधित्व करते हैं और इसे लगभग 800 साल पहले बनाया गया था। बेयोन मंदिर में प्रवेश करने से पहले ही जब आप गेट की ओर गाड़ी चला रहे होते हैं तो आप सड़क के दोनों ओर इन विशालकाय आकृतियों को पंक्तिबद्ध देखते हैं। वे कौन हैं? एक तरफ देव कहे जाने वाले देवता हैं और दूसरी तरफ असुर नाम के राक्षस हैं। और इसे देखिए, उनके हाथों में क्या है? एक विशालकाय सांप का शरीर। वे सरीसृप के साथ क्या कर रहे हैं? वे क्षीर सागर का मंथन कर रहे हैं। लेकिन इस घटना का उल्लेख प्राचीन हिंदू ग्रंथों में मिलता है, बौद्ध ग्रंथों में नहीं। वास्तव में बौद्ध धर्म इस तरह की विशेषताओं से दूर है। तो एक बौद्ध मंदिर के द्वार के बाहर हिंदू चित्रण क्यों हैं? जब आप बेयोन मंदिर में प्रवेश करते हैं तो आप महसूस करते हैं कि इसका एक बहुत ही अनूठा दृश्य प्रभाव है। इसे दुनिया के किसी भी अन्य मंदिर से बिल्कुल अलग बनाया गया है। यहाँ बहुत कम जगह में एक साथ चौवन टॉवर्स हैं और प्रत्येक टॉवर में कई मुस्कुराते हुए चेहरे हैं। इन टॉवरों पर कुल 216 चेहरे हैं। जमीनी स्तर से चेहरे छोटे दिख सकते हैं, लेकिन जब आप शीर्ष स्तर पर जाते हैं तो यह सांस को रोक देने वाला होता है। आप कुछ सेकंड्स के लिए अवाक हो जाएंगे, क्योंकि उस रहस्यमयी मुस्कान के साथ विशाल चेहरे एक अजीब सा एहसास देते हैं। यह चेहरा किसका है?
प्राचीन बिल्डरों ने इस मंदिर का निर्माण इतने सारे टॉवर्स के साथ क्यों किया था, जिसके चारों ओर अजीब चेहरे लगे हुए थे? पुरातत्वविदों और इतिहासकारों का कहना है कि यह चेहरा बुद्ध और राजा जयवर्मन सप्तम को भी दर्शाता है और वह बुद्ध की महिमा करना चाहते थे और वे चाहते थे कि लोग उन्हें भी हमेशा याद रखें। यही कारण है कि उन्होंने इस मंदिर का निर्माण बुद्ध और स्वयं की महिमा को स्थापित करने के लिए खुद को एक भगवान राजा में बदलने के लिए किया था। लेकिन यह पूरी थ्योरी पूरी तरह गलत है। ये चेहरे बुद्ध या राजा को चित्रित नहीं करते हैं। ये चेहरे हिंदू भगवान ब्रह्मा को दर्शाते हैं। ब्रह्मा चार सिर वाले भगवान हैं, बुद्ध नहीं। यही कारण है कि प्रत्येक मीनार को चार अलग-अलग दिशाओं की ओर मुख करके चार सिरों या चेहरों के साथ दिखाया गया है। प्राचीन हिंदू ग्रंथों में स्पष्ट रूप से उल्लेख है कि ब्रह्मा को चार सिरों के साथ चार अलग-अलग दिशाओं में दिखाया जाना चाहिए। दूसरी ओर बुद्ध को कभी भी चार चेहरों के साथ नहीं दिखाया जाता है। और भी दिलचस्प गहनों को देखिए। उन्होंने एक शानदार हार पहना हुआ है। उन्होंने बहुत सजावटी कुंडल पहने हैं और उन्होंने अपने सिर पर अधिक आभूषण पहने हुए हैं। यह पूरी तरह से बुद्ध के खिलाफ है, क्योंकि बुद्ध कभी भी आभूषण नहीं पहनते, वे सादगी में विश्वास करते थे। इससे भी अधिक महत्वपूर्ण विशाल मुकुट है। यह एक बड़ा शंकुआकार हेलमेट है, जैसे कि एक मुकुट या शीर्ष पर सजावट के साथ हेडड्रेस। मानसरा शिल्पस्त्र नामक एक प्राचीन संस्कृत ग्रंथ है जो स्पष्ट रूप से बताता है कि ब्रह्मा को कैसे उकेरा जाना चाहिए और प्राचीन बिल्डरों ने इस ग्रंथ के ही अनुसार ब्रह्मा का निर्माण किया है। फिर से बुद्ध को कभी भी एक विशाल हेडड्रेस और एक मुकुट के साथ नहीं दिखाया जाता है। उन्हें साधारण बालों के साथ दिखाया जाता है। लेकिन एक और आकर्षक विवरण है। देखिए उन्हें कैसे तीसरे नेत्र के साथ दिखाया गया है। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि केवल शिव की तीसरी आंख है, लेकिन ब्रह्मा की भी तीसरी आंख है का उल्लेख प्राचीन ग्रंथों में भी मिलता है। इसका मतलब है कि प्राचीन कंबोडियाई मूर्तिकारों को प्राचीन हिंदू ग्रंथों का पूरा ज्ञान था और उन्होंने सभी विवरणों का ध्यानपूर्वक पालन किया। यह आश्चर्यजनक है क्योंकि प्राचीन भारतीयों ने भी कभी-कभी इन विवरणों को छोड़ दिया था।
लेकिन उन्होंने भारत से हजार मील दूर कर्तव्यपूर्वक इसका पालन किया है। लेकिन अगर यह भगवान ब्रह्मा को समर्पित मंदिर है तो इसे बेयोन मंदिर क्यों कहा जाता है? बेयोन का क्या अर्थ है? जब फ्रांसीसियों ने कंबोडिया पर कब्जा कर लिया तो उन्होंने इसे बैनियन मंदिर कहा, क्योंकि यह टॉवरों के समूह की तरह दिखता है। और स्थानीय लोगों ने बैनियन को बेयोन के रूप में गलत उच्चारित किया और यह नाम पड़ गया। पुरातत्वविद इस बात की पुष्टि करते हैं कि प्राचीन शिलालेख इस मंदिर को जयगिरी कहते हैं। यह वास्तव में सही है, क्योंकि आप जानते हैं कि जया का संस्कृत में क्या अर्थ होता है। इसका अर्थ है ब्रह्मा। यह कई नामों में से एक है, भगवान ब्रह्मा का एक विशेषण, और गिरी का अर्थ है पर्वत, इसलिए इसे ब्रह्मा के पर्वत के रूप में बनाया गया था। और अब जब आप इस मंदिर को फिर से देखते हैं तो यह एक आदर्श नाम है, क्योंकि यह एक पहाड़ जैसा दिखता है। और जब आप चारों सिरों को हर जगह देखते हैं तो आपको तुरंत ब्रह्मा की याद आती है। पुरातत्वविद भी इस बात से सहमत हैं कि मंदिर में छोटे मंदिर शिव और विष्णु के लिए बनाए गए हैं, लेकिन उन्हें ब्रह्मा के लिए कोई मंदिर नहीं मिला है। क्यों? क्योंकि यह पूरा मंदिर उन्हीं को समर्पित है। इसलिए यह काफी आश्चर्य की बात है कि पुरातत्वविदों और इतिहासकारों का मानना है कि यह बुद्ध को समर्पित एक बौद्ध मंदिर है, जबकि यह स्पष्ट रूप से ब्रह्मा को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। इसका क्या कारण है? मैं इसका श्रेय फ्रांसीसी अधिकारियों को देता हूँ, जो हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में ज्यादा नहीं समझते थे। इसके अलावा जब 1863 में फ्रांसीसियों ने कंबोडिया का उपनिवेश किया, तब यहाँ बौद्ध धर्म प्रचलित था, तो उस समय उन्होंने स्वतः ही मान लिया होगा कि यह एक बौद्ध मंदिर है। और एक और दिलचस्प बात यह है कि Angkor Wat की तरह ही इस मंदिर पर लगातार कई शताब्दियों तक बौद्ध भिक्षुओं का कब्जा रहा। उन्होंने छोटे पैमाने पर कई बौद्ध नक्काशी भी बनाई थी और वे कभी-कभी मंदिर परिसर में अच्छे भाग्य के लिए बुद्ध की मूर्तियों को दफनाते भी थे। और मंदिर का अध्ययन करते समय एक पश्चिमी पुरातत्वविद के लिए यह काफी भ्रमित करने वाला हो सकता है, क्योंकि आप बौद्ध नक्काशियों को देखने जा रहे हैं और कभी-कभी बुद्ध की दबी हुई मूर्तियों का भी पता लगा सकते हैं।
तो आप हिंदू नक्काशियों के साथ बौद्ध नक्काशी देखते हैं और आप हिंदू मूर्तियों के बगल में खड़ी बुद्ध प्रतिमाओं को देखते हैं। और इससे भी दिलचस्प बात यह है कि आप बहुत सारे बदलाव देखते हैं, क्योंकि जब ये दो समूह वर्चस्व के लिए लड़ रहे थे तो उन्होंने स्पष्ट रूप से कुछ नक्काशियों को बदलने की कोशिश की होगी और कुछ को नष्ट भी किया होगा। लेकिन मुख्य विवरण यह है, कोई भी आपकी धारणा को बदलने के लिए सूक्ष्म नक्काशी कर सकता है, लेकिन कोई भी बड़ी नक्काशी को नहीं बदल सकता। प्रत्येक मीनार के शीर्ष पर चार मुख स्पष्ट रूप से ब्रह्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं, बुद्ध का नहीं। वास्तव में उसी शिल्पकार ने पास में ही ताप्रोम नाम का एक और ब्रह्मा मंदिर बनवाया। यही कारण है कि यह मंदिर दीवारों पर उकेरी गई सुंदर महिलाओं से भरा है, क्योंकि बौद्ध धर्म के विपरीत हिंदू धर्म ने सांसारिक जीवन को अपनाया। यही कारण है कि आप हिंदू देवताओं और राक्षसों को द्वार पर क्षीर सागर का मंथन करते हुए देखते हैं और यही कारण है कि आप इस मंदिर में अनगिनत अन्य हिंदू देवताओं को भी देखते हैं। तो जितना कंबोडियन अधिकारी इसे बौद्ध मंदिर के रूप में देखना चाहेंगे, यह सच नहीं है। यह मूल रूप से एक हिंदू मंदिर था। लेकिन क्या वास्तव में मैं यह जानने वाला पहला व्यक्ति हूँ कि यह एक हिंदू मंदिर है और ये चेहरे ब्रह्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं? मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे संदेह है कि History टीवी या डिस्कवरी चैनल जैसे बड़े चैनल पहले ही इस मंदिर की जांच कर चुके होंगे और उन्होंने इसका पता लगा लिया होगा। लेकिन अगर वे बाहर आकर टीवी पर कहते हैं तो यहाँ के अधिकारी शायद उन्हें कंबोडिया में भविष्य की परियोजनाओं को फिल्माने की अनुमति नहीं दें। मुझे लगता है कि यही कारण है कि इस शानदार मंदिर के बारे में कोई Documentary मौजूद नहीं है, लेकिन मुझे विश्वास है कि यह वीडियो, यह Documentary दूसरों के लिए आगे बढ़ने के लिए एक कदम होगा। मैं प्रवीण मोहन, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करना ना भूलें और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के बटन को भी क्लिक करें। कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा। बाय।